हेलो एवरीवन, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ lauki ki sabzi. lauki ki sabzi वैसे तो कई तरीके से बनती है, अलग-अलग तरीक़ों से बनाई जाती है। आज मैं आपको जो बताने जा रही हूँ वो बहुत ही सिंपल सब्जी है लौकी की, जो बहुत ही आसानी से बन जाएगी और बहुत ही जल्दी बन जाती है। इसके लिए हमने लिया हुआ है एक लौकी, उसको हमने अच्छे से छील लिया है और कट कर लिया है छोटे पीसेस में। अब सब्जी बनाने के लिए हमें चाहिए कटा हुआ लहसुन, कटी हुई हरी मिर्च, आप चाहें तो लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। फिर हमें चाहिए प्याज कटा हुआ। मसालों में हमें चाहिए गरम मसाला आधा चम्मच, धनिया पाउडर डेढ़ चम्मच, एक चुटकी हींग, जीरा आधा चम्मच, हल्दी एक चम्मच। अब हमने कढ़ाई को गरम कर लिया है, इसमें मैंने ऑयल गरम हो गया है। अब हम इसमें सबसे पहले हींग डालेंगे, फिर इसमें जीरा डालेंगे। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। प्याज के बाद ही हम इसमें लहसुन भी ऐड कर देंगे। आप चाहें तो लहसुन पहले भी पका सकते हैं, इसमें मैंने दोनों को साथ में ही पकाया है। अब इसको थोड़ी देर भून लेंगे। जब ये हल्का ब्राउन हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे लौकी। फिर इसको हम अच्छे से चला लेंगे, हल्का सा भून लेंगे इसको। इसके बाद जो मैंने हरी मिर्च काटी थी वो मैं इसमें डाल दूंगी। इसके बाद हम डाल देंगे इसमें थोड़ा सा नमक।
नमक को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद थोड़ी देर इसको ऐसे ही भून लेना है। उसके बाद हम इसको ढक कर पकाएंगे। नमक डालने के बाद देखिए लौकी जो है वो पानी अपने आप छूटने लगता है।
बंद करते हैं, ढक कर।
अब इसको हम पाँच मिनट तक ढक के पकाएंगे। अब लौकी लगभग थोड़ी सी पक गई है, इसका पानी सूख गया है। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। हल्दी डालना है, जीरा धनिया पाउडर, गरम मसाला। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो हम इसको फिर से थोड़ी देर एक बार ढक देंगे और ये धीमी आंच पे इसको थोड़ी देर पाँच से दस मिनट तक इसको पकने देंगे। बीच बीच में चेक करते रहेंगे इसको। ये देखिए सब्जी लगभग पक चुकी है। अगर आप इसको देखना चाहते हैं कि कैसे पकी है तो आप इसके एक दो पीसेस अलग निकाल लीजिए और दबा के देखिए, लगभग ये देखिए गल चुकी है। इसका मतलब कि लौकी पक गई है। अब हमारी सब्जी पक कर तैयार हो गई है। इसे आप दाल चावल के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं, पराठे के साथ खा सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल तरीके से बनी हुई है, बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की नहीं ज़रूरत है और बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है।